और ये वाली आदत बहुत बहुत बुरी होती है। इस आदत से यार अच्छे अच्छे बंदों की पेटी बन जाती है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिना न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। अब इस मैच में यार हर कोई, हर एक बंदा मेरी किल चोरी करने के पीछे पड़ा होता है। कोई मुंह के सामने पेटी बना देगा, मैं डैमेज दे रहा हूं, पेटी कोई और बना देगा। दबा की गलत सीन होंगे। खैर वो सारे सीन बहुत ही जल्द होने वाले हैं, लेकिन यार फिलहाल जोर जा रखे हैं। और कभी-कभी निहत्ते नंगे बंदों को पेलना ज्यादा दिक्कतदायक हो जाता है, भगते रहते हैं ये लोग। अब उतरते ही मेरे को डीपी मिली होती है और उसकी लगभग 60 की 60 गोली मैं दो निहत्ते बंदों पे ठिला देता हूं और उसके बाद भी काम नहीं बनता, पेटी तक नहीं बना पाया तो ये मुट्ठीबाजी पे उतरना पड़ता है, दबा की मुक्के पेलने पड़े। खैर इसके बाद मेरे को शॉटगन वगैरह मिलती है जिससे यार कद्दू कुछ नहीं उखड़ने वाला। ये शॉटगन बहुत सस्ती लगती है मेरे को। खैर बाकी के दो निहत्ते बंदे भग जाते हैं और गायब हो जाते हैं, तो मुझे आगे ही बढ़ना पड़ता है। और हमारे ये महंगे कपड़ों वाले भाई गन को पीछे रख के लूट रहे होते हैं। मैंने सोचा यार ऐसी भी क्या नौबत आ गई कि गन को पीछे रखना पड़ा। फिर मैं पेटी खोलता हूँ, सिर्फ एक शॉटगन होती है, मतलब यार वहां से वो चलाता भी ना तो भी मेरे ख्याल से शायद ही कुछ होता। और यहाँ पे हालत इतनी बुरी हो रखी थी कि यार बॉटों को पेल के उनकी लूट लेनी पड़ रही है, बहुत बुरे हाल थे। अब ये बात मैं हमेशा बोलता हूं कि यार बॉटों पे अत्याचार बिल्कुल नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन यार मजबूरी में गधे को भी हाथी बनना पड़ता है। और ये जॉर्ज अब एक ऐसी जगह हो चुकी है जहां पे बंदों पे गन नहीं होगी, लेकिन बॉटों पे महंगी गन दबा के पड़ी होती है। खैर बॉट से जो भी गन गुन मिलती है मैं उसे धैर्य पर उठाता हूं और इधर की तरफ आता हूं क्योंकि इधर एक्शन चल रहा है।
यहीं होल्ड करूँ क्या?
यहां पे मैंने सोचा था कि यार डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करूंगा, बिल्कुल ऊपर चढ़ के पेलूंगा। ऊपर चढ़ने से उल्टा मेरा ही घाटा हो जाता है। बंदे आपस में लड़ भिड़ गए और पेटियां बना ली एक दूसरे की। खैर अब यहाँ पे एक बहुत ही खतरनाक, हाँ मेरे को भी विश्वास नहीं हो रहा है, खतरनाक नेड होने वाला है।
तेरे लेफ्ट में ही है। दो बंदे हैं।
और यहाँ पे मैं खुद ये बात मानता हूँ कि ये नेट एक चमत्कार था। पहले यार मेरा टीममेट मजाक उड़ाता था, लेकिन यार यहाँ पे मेरे को खुद मानना पड़ेगा, ऐसे नेट यार मेरे बस के बिल्कुल नहीं है। चमत्कार ही होता है ऐसा। मतलब मैं देखता हूँ बंदे भग रहे हैं, मैंने सोचा लो नेट और दे पटक के फेंका और बंदा वही टीपीपी ले रहा होता है। खैर इसी के साथ झोड़ खाली हो जाता है, जो दो ही बंदे बैठे होते हैं और इनके बाकी टीममेट किधर गत्ते फूक रहे हैं इन्हें ही पता होगा। खैर इसके बाद हम यहाँ से निकलते हैं और डिरॉप पे जाएंगे। चार चार बंदे ओपन में डिरॉप मंगाते हैं, दबा के एक्शन होने वाला है। लेकिन उससे पहले हम धड़पड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और अब तो फुटबॉल भी चालू हो गया है, उन सब पे बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट पे सात हजार रुपये तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। और जीते हुए पैसे विड्रॉ करना इसमें बहुत आसान है। आप पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे, किसी से भी पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज का शौक है, इस ऐप को जरूर ट्राई करना। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और डिरॉप की गने उठा के भगने की पूरी तैयारी होती है इनकी। अब देखो अलग-अलग जगह भग रहे थे, तो या तो इनकी पूरी तैयारी होती है सांप बनने की, वो भी अलग-अलग जगह जाके, या तो यार ये लोग कवर लेके खेलने वाले थे। खैर जो भी सीन हो, एक की पकड़ के पेटी बना दी और दूसरा पीछे नॉक पड़ा है मेरे ख्याल से, और एक बंदा यहीं पेड़ पे खड़ा है। और ये बात तो मैं भी समझ गया कि चमत्कार जिंदगी में एक आध बार ही होते हैं। हाँ, नेट से कोई नहीं ठिला, शायद बंदा पीछे भग चुका था। और मानो या ना मानो, ये पेड़ के पीछे जो बंदा खड़ा था ना यार, इस भाई का स्प्रे बहुत ही तगड़ा होता है। मैं यहां से प्री फायर दे रहा हूं, अंधा गोली चला रहा हूं, उसके बाद भी भाई हेल्थ की ऐसी तैसी कर देते हैं। अब सामने वाला बंदा गोली और नेट दबा के कर रहा है, लेकिन भाई रिवाइव देने को तैयार नहीं है बिल्कुल। और देखते ही देखते नेट मुंह के पास आए जा रहे हैं। तो मैं क्या करता हूं, एक और नॉक बंदा पड़ा होता है, उसकी सीधा पेटी बनाता हूं और उसे ढूंढने निकल पड़ता हूं जो लेट के नेट नोट कर रहा है। और यार यहाँ पे एक बॉट मेरी मदद कर बैठता है।
वहाँ गया है।
Enemies ahead!
उसके पीछे गया है। हाँ।
एक को तो मैंने कंफर्म देखा है भागते हुए।
अब मेरे टीममेट को यहाँ पे लगता है कि ये बॉट एक बंदा होता है, लेकिन मैं क्या करता हूँ, बॉट को देख के उसकी सीधा पेटी नहीं बनाता। मैं देखता हूँ कि बॉट गोली चला किस पे रहा है और साइड में ही एक बंदा लेटता है मेरे मुंह के सामने, तो उस बंदे की पेटी बनाई और यार बॉट की भी पेटी बना दी, नहीं तो यार मेरे पे मिनी चौदह पटकाता वो। खैर वहां पे जितनी भी पेटी थी सारी लूटी, लेकिन यार मेरे काम की गन नहीं मिली, ग्रोजा और ए डब्ल्यू एम नहीं मिली जिंदगी में। और यही मेरे मुंह के सामने बंदा पचास साठ गोली चला जाता है, वो भी मेरे ख्याल से एम सात छह दो की। बहुत ही बढ़िया यार, मतलब हम तो चालीस ही चला पाते हैं, मेरे साथ क्यों नहीं होता ऐसा वाला लैग। खैर जो भी सीन हो, गोली चली है तो यार बंदे पेलने जाना ही पड़ेगा, और मेरे ख्याल से ये आपस में भी लड़ रहे थे, तो जो भी करना होगा सोच समझ के करना पड़ेगा, नहीं तो वैसे भी पोचन की यार कैंपिंग करते टाइम नहीं लगता यहाँ। और मैंने सोचा था गाड़ी दूर रख के आराम से जाऊंगा, बिल्कुल छुप के पेटी बनाऊंगा। जैसे यहां जाके स्कोप खोलता हूं ना, पता चलता है वो बंदा मेरे मुंह पे ही देख रहा है। खैर अभी के लिए वो बच के भग गया, और अब एक ही चीज की जा सकती है, नेट फेंकने पड़ेंगे, क्या पता एक और चमत्कार हो जाए। और जैसा कि मेरे को लग ही रहा था यार, एक जिंदगी में एक चमत्कार बहुत होता है, अब नहीं फटने वाले नेट, तो गनों से ही काम चलाना पड़ेगा। खैर धीरे धीरे करके मैं बिल्कुल घर पे पहुंच चुका हूं, और बस एक बात से फट रही है, इस घर के ऊपर कोई कैंप करके ना बैठा हो।
आ गया।
और यार मेरे टीममेट की अपनी अलग ही चौड़ है। मैं बोलता हूँ भाई देख मैंने एक बंदा नॉक कर दिया, आ जाओ मिलकर रस करते हैं। कद्दू का मिलके हमारे भाई रोड से भगते हुए आ रहे हैं, सामने वाला बंदा उठ के गोली चलाता है, मैं बोलूं ये किसे पेल रहा है, बाद में पता चलता है यार भाई ओपन से आ रहे होते हैं। खैर जैसे तैसे करके यहाँ पे दो ही बंदे थे, इनकी पेटी बना दी और आगे एक ड्रॉप गिरा होता है, तो मैं उधर की तरफ चलता हूँ और जाते जाते दबा के लैग होता है, यानी कि यहाँ पे भी बंदे दबा के लड़ रहे होते हैं, तो मैं भी पहुंच जाता हूँ। अब एक तो मेरा स्प्रे बहुत ही सस्ता है, उसके ऊपर से मेरे पे चार एक्स पड़ा है, जो कि यार मैं तभी इस्तेमाल करता हूं जब बिल्कुल मजबूरी हो, जब कुछ ना मिले बिल्कुल। खैर चार एक्स से जैसे तैसे तुक्के बढ़ा के मैं एक बंदे की पेटी बनाता हूं। अब बाकी बंदों ने सारे स्मोक फेंक दिए।
तो जल्दी निपटाना पड़ेगा।
अब हमारे भाई बोलते हैं कि यार इन्हें जल्दी निपटाना पड़ेगा। यार हलवा थोड़ी बना रहा हूँ जो निपटा के निकल जाऊँ बिल्कुल, ऐसे नहीं काम चल पाएगा यहाँ पे। और ऊपर से चार एक्स पड़ा होता है। खैर उतने में ही मेरे टीममेट पे तीन एक्स पड़ा होता है, तो मैं बोलता हूँ भैया जल्दी से गिराओ, इससे पहले ये उठ के भाग जाए यहाँ से।
बाइक ला बाइक ला बाइक ला।
और वही चीज होती है जिसका डर होता है मेरे को, बंदे उठ के बिल्कुल भाग जाते हैं। और यार गाड़ी इतनी तेजी से भगाते हैं ये कि समझ तक नहीं आता कि ये लोग गए किधर। खैर हम भी ढीठते तो यार ऐसे ही पीछा तो छोड़ने नहीं वाले, गाड़ी हम लोग भी घुमाते हैं, लेकिन वो बंदे हमें बिल्कुल भी नहीं मिलते। मेरे को लगता है ये लोग यहीं सस्ते घरों पे रुके होंगे, लेकिन नहीं, ये लोग गाड़ी भगा के न जाने कहाँ पहुंच चुके हैं। खैर उतने में ही दूसरी टीम के बंदे मिलते हैं, तो उनसे ही काम चलाना पड़ेगा अपने को।
हाँ वही है लॉन पे।
अब पहले एक एडब्ल्यूएम का फटका आता है, मैं बोलता हूँ भैया तुमसे ना हो पाएगा, छोड़ दो स्नाइपिंग। और उतने में ही कोई बंदा ग्रोजा पटकाने लगता है। मैं बोलता हूँ भैया मेरे से ना हो पाएगा, भगाओ गाड़ी को। अब भगा भुगा के मैं यहाँ घरों पे रुकता हूँ और ये बंदे भी इधर उधर भगने लग जाते हैं और एक बंदा यहीं ओपन से भगता है। और इस गेम में पेटी बनते बिल्कुल टाइम नहीं लगता, खासकर तब जब हमारे जैसे डेट बंदे हों, तब तक गोली चलेगी जब तक पेटी ना बन जाए। वो बंदा इस घर से बगल घर पे जा रहा था, उतने में ही पकड़ के पेटी बना दी। बहुत बुरा हुआ भाई के साथ। और इस टाइम पे आके यार मेरे को भी पता था कद्दू कुछ नहीं होने वाला नेट से, मैं बस टाइम पास करने के लिए फेंक रहा था। खैर एक बंदा यहीं नीचे पे बैठा होता है, तो मैं बोलता हूँ रस कर दो, वो गुरोजा चाहिए अपने को।
नेड है इसका यहीं पे। घुसूं?
आ जाओ इधर से
और ये वाली आदत बहुत बहुत बुरी होती है। इस आदत से यार अच्छे अच्छे बंदों की पेटी बन जाती है और गन आप पे कोई भी पड़ी हो, ये आदत है तो पेटी बनना लगभग तय हो जाता है। हाँ, दो गोली चला के रिलोड करने की आदत। अब वो बंदा मेरे ख्याल से 20-25 गोली चलाता है और उसके बाद भाई ग्रोजा रिलोड पे लगा देते हैं। लेकिन इस बार मैं वो सीन नहीं करता, मैं बीस ही गोली लेके चढ़ता हूँ और भाई की पेटी बन जाती है। खैर इसके बाद ए डब्ल्यू एम ग्रोजा दोनों गन मिल चुकी है और जोश अलग लेवल पे होता है और इसी जोश के चक्कर में मैं छत पे चढ़ जाता हूँ। और इसे कहते हैं जोश में बेहोशी खो बैठना। मेरे को लगा यार ये क्या स्नाइपिंग करेंगे, मैं दिखाता हूँ स्नाइपिंग। फिर जैसे ये फटका पड़ा ना, याद आ गया कि यार मैं एक सस्ता स्नाइपर हूं, हमसे ना हो पाएगा। जब तक मैं स्कोप खोलता हूं भाई बंदा पेटी बनाने के लिए तैयार होता है, बिल्कुल दह पर नोक देता है। अब देखो स्नाइपिंग नहीं हो पा रही तो कोई दिक्कत नहीं है, हेलमेट वही नीचे पड़े होते हैं, हेलमेट की बिल्कुल कमी नहीं होती। मैं नया हेलमेट उठाता हूं और सामने जाके रस करेंगे, गुरुजा भी तो पड़ी है अपने पे। और ये अकेला बंदा न जाने कहां भग रहा था, रास्ते में पेटी बना दी।
कहाँ पर है ये? इसमें?
और आजकल के बंदे कहीं पे भी लेट जाएंगे। सामने ये ट्रैक्टर है कि ट्रक पड़ा है, इसके पीछे लेटा पड़ा है। देखो मतलब घर के नाम पे चार घर हैं भाई को, लेकिन वहीं पे लेटना है।
एक बंदा नॉक है। दो नॉक है वहीं पे।
अब सामने मेरे को दिखता है कि यार एक बंदे को मैंने नॉक किया और एक बंदा पहले से नॉक पड़ा है। तो यार वो जो किल चोरी की लालच होती है ना, वो बहुत जोर से जाग जाती है। तो मैं बोलता हूँ यार भगते हुए जाऊंगा और पेटी बना दूंगा, मस्त दो किल मिलेगी। लेकिन गलत होता हूं मैं बहुत। और इधर पे आके सिर्फ और सिर्फ दिल पे दर्द होता है। जैसे मैं अंदर घुसता हूं यार पेटी पहले से ही बनी पड़ी होती है, किल चोरी तक नहीं कर पाया। खैर उम्मीद पे केडी कायम है तो वो पीछे जो ट्रैक्टर पे लेटा था ना, उसे पेलने निकलता हूं मैं।
ए डब्ल्यू एम है इसमें भी।
और काश काश मेरी स्नाइपिंग यहां थोड़ी सी महंगी होती, मैं सीधा पेटी बनाता। अब घुस के पेलना पड़ेगा और दिक्कतें होंगी। अब वहां पे एक बंदा हो चाहे चौदह बंदे बैठे पड़े हो, इतना डैमेज दे के यार मेरे से रुका बिल्कुल नहीं जाता। तो मैं गाड़ी उठाता हूं, डैमेज पहले से ही दिया है, आराम से पेलूंगा सोचता हूं।
मुँह के सामने। और ऐसा भी नहीं है कि मैं बोलने के लिए बोल रहा हूँ कि यार मुँह के सामने से किल चोरी हो गई, नहीं, बिल्कुल मेरे मुँह के सामने बंदा मेरी किल चोरी करके चल देता है। वो पीछे बैठ के न जाने कहाँ से डीपी पेलता है, दो गोली लगती है और वो किल लेके चल देता है।
सामने बंदे।
और बदले की आग में मैं बिल्कुल इस घर पे आ जाता हूँ, लेकिन यार और आगे नहीं बढ़ सकता। अब देखो सीन क्या है, बदले की आग में आगे भगते हुए जाऊँगा ना कि मैं पेटी बनाऊँगा तेरी बोल के, वो मेरी पेटी बना देगा, ठीपी भी लेके बैठे हैं, क्या पता सांप भी बनाओ। तो यहीं घर से आराम से ठंडे दिमाग से खेलना होगा। और अपना अभी आधा आधा बदला पूरा हो चुका है, बिल्कुल सैक के पीछे छज्जों से पीक करते हैं भाई, और छज्जों से बिल्कुल आर पार जाके गलती से हेडशॉट लग जाता है। लेकिन यार वहीं सैक पड़ा है तो पेटी तो बनने से रह गई, कोई दिक्कत नहीं है यार, दोबारा नॉक कर पाएँगे, दोबारा पेटी बनाएँगे। अब या तो ये लोग गोली चला रहे हैं किसी और बंदे पे, या तो ये लोग नशे करके खेल रहे हैं, बहुत फायर दे रहे हैं अभी। तो मैं क्या करता हूँ, इधर उधर देखने लगता हूँ कि सीन क्या चल रहा है, और जोश इतना कि पूछो मत, बगैर मतलब घरों के बाहर कूदे जाता हूँ और आखिरकार बंदा दिखता है। अब पहले वो वाले भाई सोचते हैं कि मैं बैठ के ठीपी पी लूँगा, मैं पाँव पे गोली पेलता हूँ। उसके बाद वो बोलता है कि भैया हमसे ना हो पाएगा, बैठना बैठाना, हम लेट जाएँगे इधर पे। लेटता है वो, मैं फिर से पाँव पे गोली देता हूँ क्योंकि पाँव अच्छे से दिख रहा था। अब बस तीन ही बंदे बाकी हैं और वो तीनों के तीनों इसी एक टीम के हैं। और यहाँ पे यार मेरे को बहुत बुरी तरह बेट कर दिया जाता है, चारा बना के पेला जाता है मेरे को। देखो यार आप, हाँ इसे कहते हैं असली हजार आईक्यू गेम प्ले। मैं बोलता हूँ यार ये बंदा भगते हुए आ रहा है, इसकी पकड़ के पेटी बनाओ। उतने देर में साइड में दो दो बंदे होते हैं इनके, दोनों मेरी पकड़ के पेटी बनाने वाले होते हैं। और अब नेड आएँगे। अब इन भाई लोगों ने दिमाग लगाया, बहुत ही बढ़िया, हजार आईक्यू गेम प्ले, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया। लेकिन एक गलती ये कर बैठते हैं, गलत जगह पे ठीपी पी लेके बैठते हैं हमारे भाई।
और अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है और ये वही बंदा होता है जिसने मेरे मुंह के सामने से किल चोरी कर दी थी। अब यहाँ पे मैं बोलने वाला था कि यार ये हजार आईक्यू गेम प्ले किया मैंने, लेकिन देखो आपको भी पता है मेरे को भी पता है, जो भी होता है तुक्कों में ही होता है हमारे साथ। देखो सीन क्या होता है, यहाँ मैं दीवार पे चढ़ जाता हूँ असल में नीचे कूदने के लिए, रस करने के लिए, लेकिन मैं दीवार पे अटक जाता हूँ और दोबारा से इसी जगह इसी खिड़की पे आ बैठता हूँ। लेकिन वो भाई अपना चेहरा दिखाते हैं और दे प्री फायर। ठीक है यार, प्री फायर बहुत बढ़िया था, लेकिन देखो तुक्का हमसे लग ही चुका था और यार हाथ में ग्रोजा पड़ी थी तो चिकन चुकन हो जाता है। अब इसी मैच में मेरे ख्याल से 26-27 किलो थे, लेकिन मुंह के सामने सामने किल चोरी हो जाती है और कुछ बंदे यार बच के भाग जाते हैं, तो दिक्कत यहीं पे हो गई। खैर आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि कल ना एक बहुत ही तगड़ा इस सीजन का मेरा सबसे तगड़ा गेम प्ले आने वाला है, बिल्कुल मजा टाइप आ जाएगा। तो यार जाते जाते मेरे ये डेढ़ आईक्यू तुक्कों के लिए और मेरी जो भी किल चोरी हुई उन सब के लिए यार एक लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, बहुत मजा आने वाला है कल। तो आज के वीडियो में इतने भाई लोग यार, कल मिलते हैं। जाते जाते एक एस बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।